उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निर्मनलिखित सीखने में सक्षम हो जाएंगे भारत की विभिन आर्थिक प्रणालियों को समझने में इस बात को सीखने में कि किस प्रकार आजादी के बाद भारत के राजनेताओं ने देश में अर्थव्यवस्था की मिश्रित व्यवस्था को चुना। इस बात को समझने में कि किस प्रकार भारत की स्थितियों के अनुसार पंच वर्षिय योजनाओं के दोरान कार्यकी प्राथमिक्ताओं को एक दूसरे से प्रिथक किया गया। को बढ़ा कर आत्म निर्भरता प्राप्त की गई। पंच वर्षिय योजनाओं की आरंभिक अवधी में इस बात को समझने में कि किस प्रकार खेती के द्वारा जीडीपी का विकास दर में योगदान संभव हो पाया। इस बात को समझने में कि किस प्रकार योजनाओधी में प्रभावी दिशानिर्देश तथा सरकारी समीक्षा के तहट भू सुधार के लिए कदम उठाए गए। इस बात को सीखने में कि किस प्रकार विभिन और द्योगिक नीतिगत प्रस्तावों की सहायता से घरेलू कमपनियों के हितों को वैश्विक प्रतिस्परधा की कडी मार से बचाया गया। इस बात को समझने में कि 1991 के दशक के दौरान भारत में नई आर्थिक नीति के उदय के पीछे क्या उद्देश्य तथा कारण थे। आर्थिक प्रणालियां तथा नियोजन विविद आर्थिक प्रणालियां किसे अर्थ व्यवस्था में उपलब्ध अल्प संसाधनों का वित्रण विभिन आर्थिक प्रणालियों को तै करता है। मुखिता, बाजार आधारित अर्थ व्यवस्था में व्यावसाईक कारकों के अत्यंत प्रतिसपर्धा पूर्ण हो जाने के कारण, निर्धन लोगों की सामाजिक तथा मानविय आवश्यक्ताओं की अंदेखी हो जाती है। साथी, निर्देशित अर्थव्यवस्था में संसाधनों के साधन की स्वामी सरकार, पूर्ती तथा मांग चक्र को उनके स्वाभाविक रूप में बनाए रखने में नाकाम हो जाती है। मिश्रित अर्थ व्यवस्था भारतीय मौडल किन्तु मिश्रित अर्थ व्यवस्था में सरकार निर्धनों के लिए सामाजिक तथा आर्थिक जरूरतों को शमित करने की कोशिश करती है। ने अर्थविवस्था को ये मिश्रित रूप प्रदान किया है। भारतिय सरकार्द्वारा निर्मित 1948 तथा 1956 की उद्योगिक नीतियों ने ऐसे सह अस्तित्व का प्रावधान तयार किया है। कुछ आधार भूत तथा भारी उद्योगों को सार्वजनिक क्षेत्रक में संचालित किया जा रहा है। हालांकि भारती अर्थविवस्था के उदारी करण के पश्चात निजी क्षेत्रक की संभावना एवं विकास के दायरे का विस्तार हुआ है। समय की जरूरत योजना आयोग। योजना आयोग की स्थापना 15 मार्च 1950 को हुई थी। प्रारंबिक रूप से इसका निर्मान योजनाओं की दिशा तै करने, बजट द्वारा संस्थानों के आवंटन को प्रभावित करने, तथा समय समय पर सभी राजियों के तुलनात्मक मूल्यांकन के लिए एक मानक ढाचे के आधार पर उनके प्रदर्शनों की निग्रानी के लिए किया गया था. संक्षेप में ये एक विचार मंच तथा केंद्रिय मंत्रालयों तथा भारत के विभिन राजियों के बीच नियोजन संबंधी संसाधनों के नियाय पूर्ण आवंटन का कार्य कर रहा था. पंच वर्षिय योजनाओं के लक्ष्य विकास की कहानी विश्रित अर्थ व्यवस्था की विशेश प्रणाली को जन्म दिया, जिसमें एक उभरते हुए कल्यानकारी राष्ट्र के साथ, सार्वजनिक क्षेत्रक के साथ साथ, बढ़ते हुए निजी क्षेत्रक की भी महती भूमेका थी. सभी योजनाओं में आर्थिक प्रगती को सरवाधिक एहम प्राथमिक्ता प्राप्त हुई है. निम्न प्रतिव्यक्ती आय तथा इसके परिणाम स्वरूब बचत तथा पूंजी निर्मान की कमजोर दर के कारण भारतिया अर्थव्यवस्था को प्रोच साहन की आवशक्ता थी. ये लक्ष्य विशेश्था ब्रतानी शासन के 200 वर्षों के दोरान अर्थव्यवस्था के विकास की गती उन तह अवरुद्ध होने के परिप्रेक्ष्य में उन तह उचित था. मुख्यक्षेत्रक्थे, क्रिशी, उद्योग, उर्जा तथा परिवहन, तीवरा आर्थिक विकास के द्वारा देश ने राष्ट्रिय तथा प्रती व्यक्ती आय में व्रिद्धी करने का लक्षे रखा. इस प्रकार निर्धंता से मुक्ती की सोची गई तथा जीवन स्तर को विकसित करने की बाद पर भी विचार किया गया. आधुनी की करन तथा आत्मनिर्भरता इस लक्ष की प्राप्ती के लिए पांचवी योजना में खाध्यान उत्पादन को बढ़ाने का लक्ष रखा गया. निर्यात वृद्धी पर बल देती हुए इस योजना में आर्थिक आत्मनिर्भरता के महत्वपून कारक के रूप में आयात विकल्प उद्योग को स्थापित करने पर जोर दिया गया. संसाधनों का समान वितरण भारत की सामाजिक राजनितिक व्यवस्था में असमानता की गहरी खाईयां पहले से ही मौझूद थी. इस प्रकार भारतिय योजनाओं में इन असमानताओं को कम करने का लक्ष रखा गया ताकि आर्थिक विकास का लाब गरीबों तक पहुँच सके. पहली बार उसी योजना में गरीबी उन्मूलन के उद्देश को स्पष्ट उद्दगार मिला. क्रिशी क्षेतरक में विकास क्रिशिक शेत्रक में विकास की संभावनाई प्रथम पंच वर्षिय योजना का मुख्य उद्देश्य औपने वेशिक शासन से मुख्थ देश में व्याप्त असंतुलन को दूर करना था इस संदर्भ में पूर्व की कुछ योजनाओं में सीचाई तथा कई नदियों पर बांध निर्मान जैसी कुछ दीर्ग कालिक योजनाओं को लिया गया प्रथम योजना में 1960 करोड रुपे की आंकलित राशी का निवेश किया गया जिसमें से 630 करोड अर्थात लगभग 31 प्रतिशत का आवंटन क्रिशी के लिए किया गया चौथी पंच वर्षिय योजना के दौरान अगले दशक के दौरान पांच प्रतिशत की धारणिय व्रिद्धी हेतु आवश्यक दशा के निर्मान के लिए दो मुख्य लक्षत तै किये गए ग्रामीर आबादी के यथा संभव भाग को विकास की मुख्य धारा से जोड़ना तथा इसके लाब का समान वितरण सुनिश्चित करना भूमी सुधार ख्रशी आधारित रहयतों की आर्थिक स्थिती में सुधार करने के लिए उपायों के सरवाधिक महत्वपूर्ण पैकेच को भूमी सुधार कारेक्रम में सम्मिलित किया गया इसमें खेतीहर वर्ग के हित को ध्यान में रखते हुए भू स्वामित्व के पुनह वितरण, माल गुजारी को नियंतरित कर इसे युक्ती सम्मद बनाने, जोद के आकार में सुधार करने, परंपरागत क्रिशी में हस्तांतरण के लिए काश्टकारी की अवदी संबंधी स दुरक्षा प्रदान करने, तथा किसानों को विकास की नई उचाईयों पर ले जाने की बात शामिल की गई. भूमी सीमा संबंधी उपाई प्राथमिक रूप से खेती की जमीन के स्वामित्व पर सीमा आरोपित करने का लक्ष भूमी हीनों की भूमी संबंधी जरूरतों की उर्थी करना. द्वितिय, भू स्वामित्व के मामले में स्पष्ट असमानताओं को कम करना, ताकि ये सरकारी ग्रामीन आर्थिक व्यवस्था के विकास में भूमे का नभा सके. तथा तृतिय, उपकाश्टकारी तथा रेयत के रूप में खेती से भिन्ण, स्वयम की स्वामित्व की भूमे स्वरोजगार में व्रिधी करना था भारत में हरित क्रांती हरित क्रांती का क्या अर्थ है? 1965 के बाद अधिक पैदावार देने वाले बीजों का इस्तिमाल तथा अधिक मात्रा में उर्वरकों एवं सीचाई का प्रयोग सामुहिक रूप से हरित क्रांती के रूप में जाना जाता है जिससे खाद्यान उत्पादन में भारत को आत्म निर्भर बनाने तथा समग्र रूप से क्रिशी व्यवस्था में सुधार करने में योगदान दिया कभी भारत में अनिवार्य माने जाने वाले अकाल तता सूखे हरित क्रांती की फसलों के आरंभ के बाद कभी नहीं लोटे ये शब्द भारत की दशा के उप्युक्त नहीं प्रतीत होता किन्तु समय समय पर ये देश में सरवधिक सफल रहा है खाध्यान्नों में अतिरिक्त विपणन सुनिश्चित करना हम जानते हैं कि खेती की जमीन में सतत विस्तार के साथ हरित क्रांती जारी रही उसी प्रकार दो फसले लगाना इस व्यवस्था की मुख्य विशेश्टा रही थी व्रिहत स्तर पर सीचाई की सहायता से बड़े तथा छोटे जूत वाले खेतों में दो फसल चक्रल लेपाना संभव हो पाया बड़ी मात्रा में मौनसून के प्राकृतिक जल को रोक रखने के लिए बांध बनाए गए जो पहले बरबाद हो जाते थे सीचाई की सरल तकनीके अपनाई गई इससे थोड़ी ही अवदी में विपणन योग्य तथा विपणन किये गए खाध्यान की अतिरिक्त मात्रा उपलब्द हो गई प्रिश्य उत्पात की ये मात्रा जिससे किसानों के द्वारा बाजार में बेचा जाता है अतिरिक्त विपणन उत्पात कहा जाता है बाजार में फसल की अच्छी खासी मात्रा बेचने के परिणाम स्वरू खपत की अन्य वस्तूओं की तुलना में आध्यान्न के दाम अपेक्षा कृत कम हो गए भारत में हरित क्रांती में प्रोध्योगी की का हस्तक्षे ये बात स्पष्ट है कि नई क्रिशी प्रोध्योगी की संबंधी शोध एवं विकास ने हरित क्रांती को सहारा दिया जैफ प्रोध्योगी की के आधुनिक साधनों के उदय के साथ ही प्रिशी में जलवायू परिबर्तन तथा अन्य ऐसी चुनोतियों से निपठना संभव हो पाया है जो परंपरागत विधी में नहीं किया जा सकता था उद्योग तथा व्यापार विभिन योजना अवधियों में उद्योगिक विकास भारत में वास्तविक प्रगती तथा उद्योगिक विकास पंच वर्षिय योजनाओं की अवधि में ही आरंभ हुआ प्रथम पंच वर्षिय योजना FYP 1951 से 1956 के दोरान ततकालीन उद्योगों तथा सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, कागज उद्योग, सीमेंट उद्योग इत्यादी को महत्व दिया गया द्वितिया पंचवर्षी योजना 1956 से 1961 के दोरान प्राथमिक्ता भारी धातू उद्योगों तथा उर्वरक उत्पादन इकाईयों को दी गई त्रिदिया पंचवर्षी योजना 1961 से 1966 के दोरान महत्व भारी धातू अभियांत्रिकी जीवाश्म इंधन उर्वरकूं यांत्रिक और जारूं तथा अन्य चीजों को प्रदान किया गया चतुर्थ पंच वर्षी योजना अवधी 1970 से 1975 में क्रिशी आधारित उद्योगों रासायनेक उद्योगों विशेश प्रकार के मिश्ट धातू इसपाद अन्य मशीनी और जारूं तथा आटो मोबाइल क्षेत्र को प्राथमिक्ता दी गई पांच वी पंच वर्षी योजना अवधी 1975 से 1980 में इसपाद उद्योगों रासायन तथा आउशधी निर्मान पर बल दिया गया छटी तथा सातवी पंच वर्षी योजना अवधी 1980 से 1990 में रेल के डिब्बों, आटो मोबाइल, बिजली के उपकरण, सीमिन्ट एवं रासायन को प्राथमिक्ता प्रदान की गई प्रशिक्षन के लिए उप्युक्त सहायता सुविधाओं की स्थापना की गई सेवा क्षेत्रक, बैंकिंग तथा बीमा ये महसूस करना जरूरी है कि अध्योगिक तथा क्रिशी क्षेत्रकों में विद्यमान अडचनों तथा सेवा क्षेत्रक में भारत की सहज खूबियों के कारण अर्थव्यवस्था की प्रगती में सेवा क्षेत्रक का विशेश योगदान रहा। जहां अन्यदों क्षेत्रकों में विद्यमान अडचनों को दूर किया जाना आवश्यक है तथा इस दिशा में प्रयास भी जारी हैं लेकिन खरगोश के सोजाने तथा कच्छुए के जीतने की उमीद नहीं की जानी चाहिए। सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्रकों के योगदान और द्योगिक नीती प्रस्ताव आई पी आर उन्निस सो चप्पन की आई पी आर नीती लंबे समय तक आधार भूत आर्थिक नीती का अंग रही। इसने तीन वर्ग स्थापित किये जिसमें राज्य के प्रती विशेश रूप से उत्तरदाई उद्योग, भविश्य के नीजी उपक्रम बाले, तरक्की पसंद राज्या धीन उद्योग, तथा इस क्षेत्रक में भावी विकास की आकांग्षा शामिल है। व्यापार नीती तथा आयात प्रती स्थापन उद्योगी करण क्या है? आयात प्रती स्थापन उद्योगी करण का सामान्य आशय ऐसी नीती से होता है, जो वस्तूओं के आयात की अवश्यक्ता को समाप्त कर घरेलू बाजार में उत्पादन को बढ़ावा देती है। आयात प्रतिस्थापन नीती को साकार रूप देने के लिए पूंजी गत वस्तुओं को उपभोगता वस्तुओं से सीमा शुल्प, कोटा, विनिमाई नियंत्रन संबंधी बाधाउं, विनिमाई दर संबंधी नीतियों तथा आर्थिक एवं रिन या उधार संबंधी नीतिय की सहायता से अलग करना आवश्यक होता है। उदाहरण के लिए भारत में कच्छे तेल तथा नेफ्था पर सीमा शुल्क नगणिय हैं, जबकि अधिकांश कृत्रिम रेशों पर तीन सो प्रतिशत तक सीमा शुल्क है। इन उत्पादों के उत्पादन में प्रयुक्त आधार भूत मध्यवर्ती वस्तूओं पर सो से दो सो प्रतिशत सीमा शुल्क लगाया गया है। इसके अलावा कृत्रिम रेशों के आयात पर पूरी तरह पाबंदी लगा दी गई है। अब तक पेट्रो रासायनिक मध्यवर्ती वस्तूओं के आयात पर रोक थी। तथा पी भारत की हालिया नीतियों के अंतरगत कुछ मामलों में इन प्रतिबंधों में कुछ छूट दी गई है। भारत में लाइसेंस राज। इसका संबंध 1947 से 1990 के बीच की अवधी से है। तब अर्थ व्यवस्ता का नियोजन केंद्रिय स्तर पर ही होता था। स्पस्ट रूप से किसी भी चीज का उत्पादन करने के लिए लाइसेंस प्राप्ती हेतु तब अस्सी एजेंसियों से स्वीकृती की आवशक्ता होती थी। इस अवधी में विनियमन की कड़ी व्यवस्ता थी तथा उत्पादन और इसके विबिन रूपों पर सरकारी नियंत्रण होता था। 1991 में नई आर्थिक नीती का उदय नई आर्थिक नीती का जोर अर्थव्यवस्ता में अधिक प्रतिसपर्धा पूर्ण वातावरन का निर्मान करने पर था। जिससे उत्पादक्ता बढ़ाई जा सके तथा पूरी प्रणाली को अधिक प्रभावी बनाया जा सके। ऐसा कम्पनियों के प्रवेश पर प्रतिबंधों को हटा कर तथा कम्पनियों के विकास की राह में आने वाली बाधाओं को दूर कर किया जा सकता था। सारांश हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं। विभिन्न आर्थिक प्रणालियों के बीच से भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था को चुना है जहां सार्वजनिक तथा निजीक शेत्रक के उपक्रम एक साथ वर्गी कृत किये गए। पंच वर्षिय योजना अवधी की दोरान हमने दो प्रकार का नियोजन देखा। आधार भूत नियोजन तथा दिरगावदी परिप्रेक्ष से बनी योजना। बीजों की अधिक पैदाबार देने वाली किस्मों के माध्यम से देश में क्रिशी के क्षेत्र में हरित क्रांती की शुरुवात हुई। हरित क्रांती की सहायता से देश को खाध्यान उत्पादन के क्षेत्र में आत्म निर्भरता प्राप्त हुई। भारी धातु उद्योग, खनन में सहायक अभियांत्री की उद्योग तथा रासायनिक उत्पादों ने योजना अवधी में देश के और द्योगिक क्षेत्र के परिद्रिश्य को बदल कर रख दिया भू सुधारों तथा जोत की सीमाय तै कर सरकार ने छोटे जोत वाले के सानूं तथा भूमी हीन क्रिशी श्रमिकों की दशा में सुधार करने के लिए आवश्यक कदम उठाए विभिन अध्योगिक नीतिगत प्रस्तावों के माध्यम से सरकारूं ने देश के भीतर उभर रहे घरेलू उत्पादकों के अनुसार देश की आयात तथा निर्यात नीतियों की समीक्षा की 1991 में नवीन आर्थिक नीति ने नीजी स्वामित्व तथा नीति निर्माण में सरकार के कार्यों में अपेक्षाक्रित कम नियंत्रणों की अवधारणा को साकार रूप दिया